Hello friends, M S coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे modem के बारे में कि modem क्या होता है, इसका पूरा एक्सप्लेनेशन देखेंगे। एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या है कि हम इसकी डेफिनेशन जानेंगे, इसका डायग्राम जानेंगे, इसके जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, फीचर्स होते हैं वो देखेंगे। तो आज की इस वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए, पहले हम इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। अब modem, इसको जो modem होता है इसको हम मॉड्यूलेटर या फिर डी मॉड्यूलेटर भी बोलते हैं। इसका जो full form होता है, देखिए इसको दो पार्ट में अगर हम इस तरह से तोड़े, modem, तो यहाँ पर जो एम ओ होता है इसको हम मॉड्यूलेटर बोलते हैं और जो डेम होता है डी ई एम, इसको हम डी मॉड्यूलेटर बोलते हैं। तो इसका जो पूरा नाम होता है modem का वो मॉड्यूलेटर और डी मॉड्यूलेटर होता है। Is a computer hardware device. ये कंप्यूटर में क्या होता है, computernetworking में एक हार्डवेयर डिवाइस होता है that converts data from a digital format into a format suitable for an analogue transmission medium such as telephone और रेडियो। यहाँ पर देखिए modem का काम क्या होता है कि जो डिजिटल फॉर्मेट में डेटा है उसको उस फॉर्मेट में चेंज कर देता है जो मीडियम के लिए सूटेबल होता है, यानी कि जो डेटा को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में लेके जाता है वो क्या करता है, डिजिटल फॉर्मेट को नहीं समझ पाता, उसको कन्वे नहीं कर पाता। तो इसका काम क्या होगा कि जिस मीडियम के थ्रू हम डेटा को सेंड कर रहे हैं वो उसके हिसाब से क्या करेगा, डिजिटल फॉर्मेट के डेटा को चेंज कर देगा। बेसिकली जो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं मीडियम में वो टेलीफोन होता है या फिर रेडियो होता है। चलिए अब हम इसको ना पहले इस डायग्राम के थ्रू समझेंगे जिससे और अच्छी तरह हमारे समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए एक यहाँ पर सेंडर है और यहाँ पर एक रिसीवर है। तो यहाँ पर जो सेंडर है ये अपना डेटा क्या सेंड करना चाह रहा है, इस रिसीवर को सेंड करना चाह रहा है। अब हमें ये पता है कि जो कंप्यूटर होते हैं वो क्या करते हैं, डिजिटल फॉर्मेट में जो डेटा होता है उसको समझते हैं, यानी कि बाइनरी फॉर्म में जो फॉर्मेट में जो होता है जीरो वन के फॉर्मेट में होता है, केवल उसी को समझते हैं। तो जैसे ही डेटा यहाँ से सेंड हुआ, तो डेटा यहाँ पर सेंड हुआ तो ये किस फॉर्मेट में था, डिजिटल फॉर्मेट में था। अब यहाँ पर हमने modem लगाया हुआ है, लेकिन यहाँ पर देखिए modem के दो पार्ट होते हैं, एक होता है मॉड्यूलेटर, एक होता है डीमॉड्यूलेटर। जो मॉड्यूलेटर होता है ये हमेशा सेंडर की साइड होता है और डीमॉड्यूलेटर होता है ये हमेशा क्या होता है, रिसीवर के साइड होता है। तो जैसे ही यहाँ पर ये आया तो यहाँ पर एक केबल लगी हुई है, यानी कि जो टेलीफोन केबल होता है, रेडियो केबल होती है, वो लगी हुई है। तो modem क्या करेगा, इस डिजिटल फॉर्मेट में जो डेटा है उसको क्या करेगा, ये इसमें एनालॉग में चेंज कर देगा, क्योंकि यहाँ पर जो केबल लगा हुआ है केवल एनालॉग फॉर्मेट में जो डेटा होता है उसको समझ पाता है। तो आप, आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये डिजिटल फॉर्मेट में था डेटा, और जैसे ही modem के अंदर आया, modem के पास आया, तो यहाँ पर जो केबल था इसने modem से कहा कि modem भैया जो ये डेटा सेंड करना चाह रहा है सेंडर, ये मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि किस टाइप का डेटा है। तो मैडम ने, modem ने कहा कि तुम टेंशन मत लो, मैं इसको इसी हिसाब से कन्वर्ट कर दूंगा जो तुम्हारे समझ में आ जाएगा। तो उसने क्या किया, इस डिजिटल फॉर्मेट को एनालॉग के फॉर्मेट में चेंज कर दिया।
अब यहाँ पर एनालॉग फॉर्मेट में डेटा जो था वो इजीली सेंड हो गया, कहाँ पर आ गया, रिसीवर के पास, यानी कि रिसीवर सेंटर के पास। अगर हम ये डायरेक्ट डेटा रिसीवर के पास आ जाएगा तो जो रिसीवर होगा उसको समझ में नहीं आएगा कि डेटा में भेजा क्या गया है। तो उस डेटा को फिर से डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करने के लिए, कन्वर्ट करने के लिए हम modem को यहाँ पर यूज़ करेंगे। और modem का जो दूसरा पार्ट होगा, दूसरा पहलू होगा इसका डीमॉड्यूलेटर, ये क्या करेगा, अब फिर से एनालॉग को क्या करेगा, डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। तो modem का बेसिकली काम यही होता है, चेंज करना होता है, यानी कि एक फॉर्मेट से दूसरे फॉर्मेट में चेंज करता है। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि modem क्या होता है। चलिए अब हम इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं, फीचर देख लेते हैं कि modem के क्या-क्या फीचर्स हमें मिलते हैं। Modems are useful in converting digital signals into analogue signals. जब हम एक टाइप के डेटा को दूसरे टाइप में कन्वर्ट करना चाहते हैं तब modems को हम यूज़ कर सकते हैं। They help in connecting the devices to the internet. ये क्या करता है, जो डिवाइसेस होता है उसको कनेक्ट करता है इंटरनेट से, ताकि हम इजीली डेटा को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट कर सकें। The cost of a modem is depend on the number of features it offers. देखिए जो modem होता है इसका कॉस्ट जो होता है वो वेरी करता है कि आप किस टाइप के फीचर्स लेना चाहते हो। ऐसा नहीं है कि अगर आप एक फीचर ले रहे हो, modem के एक फीचर को यूज़ कर रहे हो तो उसका भी कॉस्ट उतना ही है, दूसरा बंदा जो है वो दस फीचर्स यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी कॉस्ट उतना ही है। कॉस्ट जो होता है इसके फीचर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसके किस किस फीचर को लेना चाहते हो। नेक्स्ट होता है यहाँ पर इसका जो करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, modems require R J eleven jack to communication with telephone lines and R J forty five for connection with computer. देखिए अगर हम modem को टेलीफोन के साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, कम, जो टेलीफोन लाइन होता है उसके साथ कम्युनिकेट करना चाहते हैं, तब हमें इसकी ज़रूरत होती है आर जे इलेवन जैक की। अगर हम modem को कनेक्ट करना चाहते हैं कंप्यूटर के साथ तब हमें वहाँ पर ज़रूरत होती है आर जे फोर्टी फाइव की। नेक्स्ट होता है यहाँ पर modem slow down when it is connected to a hub. जब हम क्या करते हैं modems को किसी हब के साथ कनेक्ट कर देते हैं तो इसके जो परफॉर्मेंस होता है वहाँ पर ये थोड़ा सा क्या हो जाता है, स्लो डाउन हो जाता है। They are unable to track traffic between the LAN and internet. यहाँ पर देखिए क्या होता है कि जो modem होता है ये अनेबल होता है, यानी कि ट्रैफिक को ये एनालाइज नहीं कर पाता है किसके बीच में, लैन के बीच में और इंटरनेट के बीच में। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.